इस लेक्चर में हम बात करेंगे कि कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजीज़ जो डेटा एनालिसिस या Data Science के कोर्सेज़ के अंदर यूज़ की जाती हैं वो कौन-कौन सी हैं और जो आपकी जॉब के लिए बहुत ज़रूरी हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो एक टर्म बार-बार यूज़ की जाती है ईडीए, इसके बारे में हम बात करेंगे। ईडीए क्या होता है? ईडीए का मतलब है कि exploratory data analysis, data analysis यानी कि आपके पास जितना डेटा आया है उसको एक्सप्लोर करना। और अगर आपको एक टर्म का पता है जिसको डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स बोलते हैं, तो ये डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स इसके अंदर बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती है। डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स इसमें होता क्या है, ईडीए के अंदर आप डेटा जितना होता है आप उसको एक्सप्लोर करते हैं, आप चेक करते हैं कि डेटा का पैटर्न क्या है, आप चेक करते हैं कि डेटा की सेंटर क्या बन रही है, आप चेक करते हैं कि डेटा नॉर्मलाइज्ड है या नहीं है, नॉर्मलाइज्ड है या नहीं है, आप चेक करते हैं कि डेटा में मिसिंग वैल्यूज़ हैं या नहीं है, मतलब डेटा के कुछ कॉलम मिसिंग में तो नहीं है। आप चेक करते हैं कि चलें कॉलम्स की बात है तो आप चेक करते हैं कि कॉलम्स कितने हैं, ठीक है। फिर आप चेक करते हैं कि रोज़ कितनी है, फिर आप चेक करते हैं कि डेटा के वेरिएबल टाइप क्या है, मतलब डेटा टाइप क्या है। फिर आप चेक करते हैं डेटा टाइप के बाद कि डेटा के टाइप्स के फॉर एग्जांपल बाद में क्या इस टाइप को कन्वर्ट करना पड़ेगा या नहीं, जिसको हम टाइप कास्टिंग बोलते हैं। अब फिर इसके बाद आप चेक करते हैं कि कौन सी कॉलम जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जिसमें आप कोरिलेशंस वगैरह लगाते हैं, और आप बेसिक डेटा के स्प्रेड को चेक करते हैं कि डेटा स्प्रेड किस तरीके से हुआ है, और आप डुप्लीकेट चेक करते हैं कि डेटा में कोई डुप्लीकेट तो नहीं है, ठीक है। ये सारा कुछ एनालिसिस करते हैं और इसके अलावा भी बहुत ज़्यादा काम है। ईडीए का मतलब है डेटा को एक्सप्लोर करना, डेटा के खदोखाल देखना, खदोखाल यानी कि मुशाबहत, ठीक है। वो शायर नहीं कहता कि नाज़की उसके लब की क्या कहिए, पंखड़ी के गुलाब की सी है। तो बेसिकली वो पूरे के पूरे डेटा को डिफरेंट वेज में बयान कर रहा है, ठीक है, पंखड़ी के गुलाब की सी है। तो ये आप डिटेल में उसका सारा आंसर दे रहे हैं। इसकी अगर हम समरी देखें ना डेटा की, तो उसको भी ईडीए के अंदर हम लिखते हैं। समरी का मतलब यही है सिंपली कि बहुत सोनी है वो, ठीक है। तो ईडीए के अंदर हम ये काम करते हैं। और आपको एक मज़े की बात बता दूं, जब भी आप किसी बड़ी कंपनी में लगते हैं ना, तो ईडीए जो है वो 80% ऑफ द टाइम आप ईडीए परफॉर्म करते हैं, क्योंकि अगर आपने बड़े-बड़े काम करने हैं तो आपका डेटा जो है प्री प्रोसेस होगा तो फिर ही आप आगे जाएंगे ना। तो ये काम जो है ईडीए सबसे पहला आपका टॉप नॉलेज का स्किल होना चाहिए ईडीए, ठीक है। और सिर्फ ईडीए के बेस पे आप लाखों रुपया भी कमा सकते हैं। देन हम दूसरी जो हमारी चीज़ है उसके ऊपर जाते हैं, वो है जी हमारे पास दूसरा जो टर्म है एक यूज़ होती बहुत, उसको बोलते हैं datawrangling.
datawrangling क्या होती है? अब आपने जब ईडीए के अंदर डेटा के खदोखाल बयान किए ना, तो आपने डेटा की खामियां भी देखनी होती हैं कि डेटा के अंदर मसले मसाइल क्या हैं। फॉर एग्जांपल ईडीए के अंदर आपने देखा कि डेटा के अंदर भाईजान मिसिंग वैल्यूज़ हैं, ठीक है, तो आपने क्या करना है, रैंगलिंग के अंदर ना उन मिसिंग वैल्यूज़ को डील करना है। डील के तरीके हैं, सबसे पहले या तो वो पूरे के पूरे रिमूव कर दें कॉलम को, ठीक है, या आप रोज़ को रिमूव कर दें वो वाले को, या आप उनको सेंटर के साथ फिल कर दें, ठीक है, या आप उनको मतलब मीन मीडियन मोड के साथ फिल कर दें, या आप क्या करें कोई इम्प्यूटर जो है उसे यूज़ कर लें, यानी कि Machine Learning की टेक्निक्स यूज़ करके उनको फिल कर लें। तो आपने मिसिंग वैल्यूज़ को डील करना होता है। फिर अगर आपके पास ईडीए के अंदर डुप्लीकेटेड वैल्यूज़ आई हैं, यानी कि डुप्लीकेट्स आपके पास आए हैं, आपने क्या करना है, इसके अंदर उसको डुप्लीकेट्स को रिमूव करना है, रिमूव डुप्लीकेट्स रैंगलिंग के अंदर, ठीक है। मतलब वहां पे आपने कुछ देखा, यहां पे उसको डील कर लिया, ठीक है, रैंगलिंग के अंदर। अब तीसरी चीज़ हमारे पास आती है कि डेटा नॉर्मलाइज नहीं होता, नॉर्मलाइज्ड नहीं है डेटा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, उस डेटा को यहाँ पे नॉर्मलाइज करेंगे। नॉर्मलाइज क्या होता है कि डेटा एक जब उसको आप ड्रॉ करें तो वो ये इस तरीके से बेल कर्व बना रहा हो, ठीक है, अच्छे तरीके से डेटा जो है वो डिस्ट्रीब्यूटेड हो। तो नॉर्मलाइज करने के तरीके काफ़ी हैं। आप इसको स्केल में ले आने के लिए डेटा को करते हैं कि जी स्टैंडर्ड स्केलर लगा लेते हैं। इसके बाद आप ये भी कर सकते हैं कि इस डेटा को नॉर्मलाइज करने के लिए आप सिंपली कुछ भी ना करें, लॉग ट्रांसफॉर्मेशन कर दें, लॉग ले लें डेटा का, ठीक है, ट्रांसफॉर्मेशन। फिर इसके बाद आप इसको मिन मैक्स स्केलर का मेथड होता है उससे भी कर सकते हैं, ठीक है, या आप इसके लिए कोई स्क्वायर रूट का मेथड यूज़ कर लें, ठीक है। इस तरह की काफ़ी चीज़ें होती हैं। इससे क्या होता है कि डेटा आपका एक स्केल के अंदर आ जाता है। आपका मेन काम यही होता है कि डेटा को एक स्केल के अंदर लेके आना, क्योंकि अगर आपका डेटा नॉन नॉर्मलाइज्ड हो ना तो वो डेटा कुछ इस तरीके से दिखता है कि आपका यहाँ पे ज़्यादा डेटा है लेकिन एंड पे ज़्यादा वैल्यूज़ वाला डेटा भी बहुत ज़्यादा आपके पास पड़ा हुआ है, ठीक है, और फिर या तो फिर यहाँ से ये फिर ऊपर उठ जाता है, समथिंग लाइक दिस। तो डिस्ट्रीब्यूशन को चेक करके हम यहाँ पे नॉर्मलाइज करते हैं। नॉर्मलाइज भी कर लिया डेटा। फिर हम क्या करते हैं, अगली चीज़ हम यूनिट्स चेक करते हैं। अक्सर औकात ऐसा होता है कि एक डेटा है हमारे पास, फॉर एग्जांपल हाइट का डेटा है ना अगर, तो जब हम ईडीए कर रहे होते हैं हमें पता चलता है कि सेंटीमीटर के अंदर भी है, इसके अंदर डेटा फीट के अंदर भी है और आपका मीटर्स के अंदर भी है, ठीक है। आपने यूनिट को सेम करना होता है, ठीक है। तो होमोजेनाइज द यूनिट्स, इसको मैं बोलूँगा होमोजेनाइज करते हैं हम datawrangling के अंदर, यूनिट्स को होमोजेनाइज कर लिया। फिर इसके बाद अगर हम आगे चलें एक स्टेप फर्दर, यूनिट्स के बाद हम डेटा, अक्सर औकात ऐसे होता है कि डेटा जो है वो न्यूमेरिक है, लेकिन वो Python के अंदर स्टोर हुआ है एज ए करेक्टर या कैटेगरी। कैटेगरी फॉर एग्जांपल ये कौन सा डेटा होता है मैं अभी आपको बताता हूँ। हमारे पास रिसेंटली एक प्रोजेक्ट के अंदर डेटा आया जिसमें हम नंबर ऑफ इंस्टॉलेशन देख रहे थे किसी ऐप के, नंबर ऑफ इंस्टॉलेशन, और हमारे पास डेटा इस तरीके से फाइव कॉमा हज़ार प्लस, ठीक है, मतलब पाँच हज़ार प्लस डेटा है हमारे पास, समझ आई। और ये इसी वजह से एक स्ट्रिंग में था क्योंकि इसमें प्लस भी था और कॉमा भी था। तो हमने क्या किया, सबसे पहले तो इसमें से कॉमे को रिमूव किया, ये जो चीज़ थी, और फिर प्लस को रिमूव किया, तो हमारे पास डेटा आ गया पाँच हज़ार। And then we convert this data into an integer, तो स्ट्रिंग से ये इंटीजर के अंदर कन्वर्ट हो गया। तो इसको हम टाइप कास्टिंग बोलते हैं और इसको datawrangling के अंदर हम datacleaning कहते हैं, ठीक है, datacleaning. तो हमने ऐसे कर लिया। यूनिट्स में भी अक्सर ऐसा होता है कि आपके पास डेटा आया हज़ार सेंटीमीटर फॉर एग्जांपल, यहाँ पे बीस सेंट, बीस मीटर आ गया, फिर पंद्रह फीट आ गया, समथिंग लाइक दिस। तो आप ये सेंटीमीटर फीट और बाकी चीज़ों को रिमूव करके ना एक होमोजेनाइज यूनिट करते हैं कि हमारे पास हाइट हमेशा फीट के अंदर आए। तो आप सभी को मल्टीप्लाई या तकसीम यहाँ पे कर लेते हैं, ठीक है। हमारे पास न्यूमेरिक डेटा को हमने टाइप कास्टिंग करके यहाँ पे लिख लिया, नॉर्मलाइज भी कर लिया और बाकी चीज़ें भी कर ली। अब datacleaning के अंदर एक और स्टेप ये होता है कि जो आपको इस, इस प्रोसेस को खैर हम प्री प्रोसेसिंग भी बोलते हैं, डेटा प्री प्रोसेसिंग। डेटा की प्री प्रोसेसिंग जो है ये datawrangling के अंदर ही होती है। प्री प्रोसेसिंग का मतलब यह है कि डेटा की जो भी खामियां हैं ना उनको रिमूव करना, खामियां रिमूव करनी है हमने। खुद रिमूव करने के बाद हम डेटा को इस काबिल बना देते हैं, काबिल डेटा हमारे पास आ जाता है कि वो बाद में एनालिसिस कर सकें हम उस पर, ठीक है। क्योंकि हमारे जो स्टेप्स हैं मैंने आपको पहले भी बताए हैं पिछली वीडियो में, आस्क, फिर उसके बाद जाता है जी प्रिपेयर, फिर जाता है प्रोसेस, फिर हम एनालाइज करते हैं चीज़ों को, और फिर हम करते हैं शेयर एंड देन एक्ट। तो ये हमारे पास एक दो तीन चार पाँच छः स्टेप होते हैं। तो हम जब डेटा हमारे पास होता है, आस्क से हमारे पास डेटा आता है, प्रिपेयर से हम उसको तैयार करते हैं, प्रोसेस से हम उस पर स्टैटिस्टिकल एनालिसिस और बाकी चीज़ें लगाते हैं, यानी कि datawrangling वगैरह यहाँ पे कर लेते हैं। इन दोनों स्टेप्स के अंदर datawrangling एंड ईडीए चल रहा होता है। एंड देन हम आगे चलते हैं जनाब एनालिसिस की तरफ। एनालिसिस तब होगा जब डेटा प्रोसेस्ड होगा, प्री प्रोसेस या प्रिपेयर्ड होगा डेटा, ठीक है। प्रिपेयर से प्रोसेस तक जाने जाने के तक हम ईडीए यहाँ पे कर लेते हैं खुद को प्रिपेयर करने के लिए, और डेटा को यहाँ पे डेटा को प्री प्रोसेस भी हम यहाँ पे कर लेते हैं और हम यहाँ पे डेटा की रैंगलिंग करते हैं, ठीक है। और जब ये डेटा रैंगल्ड हो जाए तब हम कहते हैं कि ये अब एनालिसिस के काबिल है। Now you can proceed with analysis, proceed विद एनालिसिस। और यहाँ पे एनालिसिस के दौरान आप सारी जो भी क्वेश्चंस आपने पहले पूछे होते हैं उनके आंसर्स करते हैं। और data analysis का सबसे ज़्यादा टाइम डेटा एनालिस्ट का यहाँ पे गुजरता है, ठीक है। फिर आप डेटा की आउटपुट यहाँ पे शेयर करते हैं, देन आप एक्ट करते हैं। तो इस वजह से जो data analysis की प्री प्रोसेसिंग और datawrangling है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। datawrangling के कुछ और भी स्टेप्स हैं जो हम फ्यूचर में देखेंगे, ठीक है। और प्रोसेस के अंदर, रैंगलिंग के अंदर, चलो मैं आपको एक और स्टेप बता देता हूँ फ्यूचर में, फिर बाद में हम और चीज़ें एडवांस लेवल पे देखने वाले हैं। एक चीज़ होती है फीचर इंजीनियरिंग। फीचर इंजीनियरिंग ये चीज़ होती है कि आपके पास अगर डेटा जो है उसकी जो डायमेंशन है वो ये है कि जी आपके पास 2.3 मिलियन रोज हैं मल्टीप्लाइड बाय 24 जो आपके पास कॉलम्स हैं। तो आप क्या करते हैं, 24 में से कुछ इंपॉर्टेंट कॉलम सेलेक्ट करते हैं, से फॉर एग्जांपल वो 12 हैं, ठीक है। तो इस स्टेप को हम बोलते हैं फीचर इंजीनियरिंग, ठीक है। Feature engineering basically machine learning के अंदर यूज़ की जाती है। जब हम Machine Learning के चैप्टर्स पे जाएंगे then I will teach you more, लेकिन for now you can understand कि कॉलम्स को, इंपॉर्टेंट कॉलम्स को रखना और बाकियों को साइड पे कर देना, खुडे लाइन लगा देना, उसको हम फीचर इंजीनियरिंग बोलते हैं। ये भी इसका एक इंपॉर्टेंट स्टेप है। तो हमें ये सारी बातें यहाँ पे याद रखनी है। अब आगे चलते हैं जी। आ, हमारे पास एक और नेम जो है, नेम्स के बारे में बात करते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास एक तो होती हैं रोज़, जब हम एक डेटा फ्रेम देखते हैं, और एक हमारे पास होते हैं कॉलम्स। रोज़ का दूसरा नाम जो है इन्हें ऑब्जर्वेशंस भी बोलते हैं, ठीक है। इन्हीं को हम इंस्टेंसेस भी बोलते हैं और रीडिंग्स भी बोला जाता है। कॉलम्स को हम एट्रीब्यूट्स भी बोलते हैं, एट्रीब्यूट्स, इनको हम वेरिएबल्स भी बोलते हैं, और बेसिकली अक्सर औकात इनको लेबल्स भी बोला जाता है, बट it depends कि जब हम उस लेवल पे पहुंचेंगे Machine Learning में then I will tell you. इसके अलावा आप क्या सोचते हैं कि कॉलम्स को हम और क्या नाम दे सकते हैं, वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। बाकी टर्म्स के अंदर हमारे पास Machine Learning से रिलेटेड आती हैं, वो मैं अभी बात नहीं करने वाला, अभी ईडी और datawrangling के ऊपर ही हम रहने वाले हैं। इस वजह से आपको क्या लगता है कि और कौन सी टर्म्स हैं, अगर आपको कोई याद है तो प्लीज़ चैट में बताएं, कमेंट सेक्शन में बताएं, then we will think about it और हम नेक्स्ट वीडियो में उसको आपके सामने लेके आएंगे। देखते रहिए और data science को सीखते रहिए। एक चीज़ ज़रूर कर दें आज के लेक्चर के बाद, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, क्योंकि हम जो हैं आपके लिए रोज़ाना के बेसिस पे काफ़ी वीडियो लेके आने वाले हैं। अल्लाह हाफिज़।